Haryana को लेकर BJP high command काफ़ी सतर्क नजर आ रहा है। बुधवार को Haryana के सियासी हालातों पर फिर चर्चा की गई। दिल्ली में दो घंटे से ज़्यादा चली इस बैठक में लोकसभा चुनावों की तैयारियों को लेकर चर्चा की गई। इसके अलावा BJP और jjp गठबंधन को लेकर भी चर्चा हुई। BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने दिल्ली में ये बैठक बुलाई थी, जिसमें Haryana के मुख्यमंत्री manohar lal kahttar, प्रदेश प्रभारी बिप्लब देव, प्रदेश अध्यक्ष ओम प्रकाश धनखड़ और Haryana BJP की कोर ग्रुप के नेता शामिल हुए थे। सिरसा की रैली के तुरंत बाद BJP की Haryana इकाई ने BJP आलाकमान को ताज़ा फीडबैक दिया है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इस बैठक में jjp के साथ गठबंधन टूटने की स्थिति में प्लान बी को लेकर चर्चा हुई है। BJP के कई नेता पहले भी अकेले चलने की सलाह दे चुके हैं। माना जा रहा है कि BJP निर्दलीय विधायकों को लेकर चर्चा करने में जुटी हुई है कि क्या इनके भरोसे सरकार खड़ी रह सकती है। हलोपा प्रमुख और विधायक गोपाल कांडा को लेकर भी BJP फैसला करने में लगी हुई है कि उनकी पार्टी का BJP में विलय कराना सही है या नहीं। वहीं दूसरी ओर Haryana में कांग्रेस जिस तरह से सक्रियता बढ़ा रही है, वैसे ही BJP अब जवाब देने के लिए फील्ड में उतरने वाली है। सूत्रों की माने तो निर्दलीय विधायकों की BJP को समर्थन देने की बात को लेकर भी बैठक में चर्चा की गई। पिछले दिनों निर्दलीय विधायकों ने Haryana प्रदेश प्रभारी बिप्लब देव से मुलाकात की थी। Haryana में BJP अब और भी ज्यादा एक्टिव मोड में नजर आने वाली है। तीस जून तक जहां प्रदेश के कई जिलों में रैलियां हैं, वहीं अब जुलाई महीने में भी एक्टिव रहने का निर्देश दिया गया है। अब Haryana BJP सरकार की योजनाओं को लोगों तक पहुंचाने में और तेजी से एक्टिव होने वाली है। वहीं अधिकारियों को निर्देश दिए गए हैं कि सरकार कोई भी ढिलाई बर्दाश्त नहीं करेगी।